कोरोना महमारी के चलते गंभीर संकट से परेशान गरीब मजदूर रागीरों को भारती शक्ती चेतना पार्टी शाखा बांदा के द्वारा समाज के सैकलो परिवारों को पहुंचाई गई रासन सामग्री बांदा सहर के तमाम ऐसे गरीब परिवार हैं जिनको घरों में खाने पीने का भारी संकट है सरकार के 21 दिन के लागडाउन के कारण मुश्किलों का सामना करने वाले गरीब परिवारों में राशन बोजन की बड़ी समस्या है वहीं आज भारती शक्ती चेतना पार्टी के द्वारा ये पहल प्रागम की गई जो आज गरीब लोगों को घरगर जाकर राशन सामग्री पहुंचाई गई जिससे प्रशाशन के नियम पर एक एक लोगों को दूरी बनाकर सामग्री दी गई वहीं पुलिस प्रशाशन के द्वारा क्रम बधित होकर सेवा कार किया गया जो आगे भी जारी रहेगा हमारा ये संकल्प है हर संकट की घड़ी में देश समाज और सरकार के साथ है और समाज के पात्र और शमतावान लोगों से निवेदन करते हैं पड़ोस में रहने वाले जो लोग गरीब हैं उनकी मदद करें और समाज के समस्त जन्मानस से विनम्र निवेदन है कि आप किसी प्रकार का नसा ना करें मांस का सेवन ना करें और सरकार के नियमों का पूर्टया पालन करें जिससे आपका भवेश्य उज्जल बना रहा है बांदा से समवादाता धर्मेन सिंग की रिपोर्ट कोरोना महामाली से हर परिवाद परिसान है गरीब तपके के जो लोग है उनके भोजन पानी की वड़ी समस्ता है उनके पास अनांज नहीं है पैसा नहीं है तो ऐसे समस्ता से चल रहे है जनपदवाश्यों के लिए भारती सक्षितनपाडिक तरफ से आज 28 तारीब को हम लोग रासन बितरन करने जा रहे हैं रासन में हम लोग उने 2 किलो आटा, 1 किलो चावल, 1 नमक कपैकेट और अरहर की दाल यह चार समागरी रखी है ताकि कम जिकम एक परिवार में जितनी विसरदस रहने वाले 10-5 लोग एक दिन के भोजन तो उनका होई जाए तो ऐसे सेक्ड़ों परिवारों में आज यह रासन समागरी बितरन किया है और आगे भी मालब हमारी कोशिस समाज में जारी रहेगी जो दिन दुखी परिवार हैं गरीब परिवार हैं उनके मदद के लिए भारती सकती चेतना पर्टी समाज के साथ सरकार के साथ गरीबों के साथ हमेशा खड़ी रहेगी हमारी जहां जरूत होगी सरकार को, समाज को हम हर वक्त मत उनके साथ कदम से कदम मिला करके इस समस्या के साथ निपटने के लिए तयार हैं